नमस्कार फ्रेंड्स, मैं रविंद्र कुमार महतो एक बार फिर अपने YouTube channel RKTC DHANBAD पर आप लोगों का स्वागत करता हूं। हम लोग DC Machine डिस्कस कर रहे थे और आज इस सीरीज में हम लोग डिस्कस करेंगे power flow diagram of a DC motor. यानी इस वीडियो में हम लोग DC motor के लिए power flow diagram डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ देख लीजिए ब्लॉक डायग्राम में आपको एक DC motor बनाया हुआ है। ठीक है, यहाँ पे हम लोग इनपुट पर जो है, ठीक है, we voltage का सप्लाई दे रहे हैं और ये we voltage हमारा किस में है, डीसी में है। ठीक है, और यहाँ जो है इनपुट करंट, ठीक है, इसको आईएल कह रहे हैं, आईएल को हम लोग लाइन करंट भी कह सकते हैं। तो इस तरह से जो है यहाँ पे इनपुट पर हम लोग इलेक्ट्रिकल पावर अप्लाई कर रहे हैं। ठीक है, electrical power input P I equal to V into I L आप कह सकते हैं। ठीक है, और पावर है तो आप इसका मात्रक वाट में ले सकते हैं। बस ये ध्यान रखना है कि जो सप्लाई वोल्टेज भी है वो हमारा डीसी में है। तो चलिए हमारा जो है DC motor के लिए, ठीक है, input power equal to V into I L हो गया। अब ये DC motor क्या करता है कि जो इलेक्ट्रिकल पावर इनपुट आप दिए उसको कन्वर्ट कर देता है मैकेनिकल पावर में। ठीक है, यानी इसका शाफ्ट जो है यहाँ पे रोटेट होने लगता है किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में, किसी पर्टिकुलर स्पीड पर, और इस तरह से शाफ्ट पर जो हम लोगों को पावर मिलता है, ठीक है, यही हमारा आउटपुट पावर है या फिर बोलिए मैकेनिकल आउटपुट पावर आपको यहाँ प्राप्त होता है। और इस तरह से एक DC motor जो है इलेक्ट्रिकल पावर को मैकेनिकल पावर में कन्वर्ट करता है। ठीक है, अब हम लोग इस DC motor के लिए, ठीक है, power flow diagram को कुछ इस तरह से जो है बना सकते हैं। ठीक है, तो ये देखिए जो है आपका सबसे पहले है इलेक्ट्रिकल पावर इनपुट। ठीक है, ये देखिए यहाँ जो आप दे रहे हैं ये इलेक्ट्रिकल पावर इनपुट है। ठीक है, जिसको आप P I equal to V into I L आप कह सकते हैं। ठीक है, बस ये ध्यान रखना है कि जो वोल्टेज है वो डीसी में है आपका। ठीक है, अब देखिए जो इलेक्ट्रिकल पावर इनपुट हम लोग देते हैं DC motor को, उसमें कुछ लॉसेस होता है और वो लॉसेस होता है कॉपर लॉसेस। ठीक है, तो कॉपर लॉसेस के बाद जो हम लोगों को पावर बच जाता है वो होता है हमारा ग्रॉस मैकेनिकल पावर डेवलप्ड। ठीक है, यही जो है ग्रॉस मैकेनिकल पावर जो है, ठीक है, आर्मेचर पर डेवलप होता है। ठीक है, जिसको हम लोग पीएमडी से सूचित करते हैं। पीएमडी इक्वल टू हम लोग लिख सकते हैं E B into I A. E B हमारा मोटर का बैक ईएमएफ है और आई हमारा आर्मेचर करंट है। ठीक है, तो चलिए ग्रॉस मैकेनिकल पावर जो है हमारा PMD equal to E B into I A हो गया। अब क्या होता है कि ये जो ग्रॉस मैकेनिकल पावर डेवलप हुआ आर्मेचर पर, इसमें भी कुछ लॉस होता है। क्या लॉसेस होता है? तो मैकेनिकल लॉसेस होता है और कोर लॉसेस होता है। ठीक है, इस मैकेनिकल लॉसेस के भीतर आपका विंडेज लॉसेस है, फ्रिक्शन लॉसेस है, ठीक है, और कोर लॉस के भीतर आपका एडी करंट लॉस है और हिस्टेरेसिस लॉस है। ठीक है, तो चलिए ग्रॉस मैकेनिकल पावर में आपका लॉसेस हो रहा है, कौन कौन सा लॉसेस हो रहा है? मैकेनिकल लॉसेस हो रहा है और कोर लॉसेस हो रहा है। उसके बाद जो हम लोगों को पावर बच जाता है, ठीक है, वो पावर होता है हमारा शाफ्ट पावर या फिर मैकेनिकल पावर आउटपुट होता है। ठीक है, तो यही जो शाफ्ट पावर है इसी को हम लोग मैकेनिकल आउटपुट पावर कहते हैं और यही जो है एक्चुअल में, ठीक है, मोटर का आउटपुट पावर है। ठीक है, तो मोटर का आउटपुट पावर को हम लोग पी नॉट से डिनोट करते हैं, P naught equal to tau into omega लिख सकते हैं, यानी टॉर्क गुना ओमेगा करेंगे तो ये आउटपुट पावर हम लोगों को यहाँ प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, जहाँ टाउ क्या है तो टॉर्क है न्यूटन मीटर में और ओमेगा क्या है, एंगुलर स्पीड है रेडियन पर सेकेंड में। तो टॉर्क गुना ओमेगा करेंगे तो यहाँ पर हम लोगों को आउटपुट पावर पी नॉट प्राप्त हो जाएगा। किसका, तो DC motor का। ठीक है, तो ये था हमारा power flow diagram किसके लिए, तो एक DC motor के लिए। ठीक है, अब देख लीजिए कि हम लोग ऐसे लिख सकते हैं। ठीक है, output power P naught equal to हम लोग लिख सकते हैं input power P I minus losses. ठीक है, ऐसा लिख सकते हैं। तो यहाँ पर output power P naught equal to जो है हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, पी आई के जगह जो है यानी इनपुट पावर की जगह आप भी इंटू I L लिख सकते हैं और माइनस जो है लॉसेस के जगह पर हमारा टोटल लॉसेस होगा। और क्या क्या लॉसेस होगा यहाँ, तो कोर लॉस होगा प्लस मैकेनिकल लॉस होगा plus shunt field copper loss होगा प्लस आर्मेचर कॉपर लॉस होगा। अभी हम जो है DC motor को डीसी शंट मोटर कंसिडर कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पे जो है टोटल लॉसेस के अंतर्गत जो है हम लोग यहाँ पे कोर लॉस दिखा रहे हैं प्लस मैकेनिकल लॉस दिखा रहे हैं plus shunt field copper loss दिखा रहे हैं प्लस आर्मेचर कॉपर लॉस दिखा रहे हैं। तो चलिए हम लोग जो है डीसी शंट मोटर मानते हुए जो है हम लोग आउटपुट पावर का इक्वेशन को कुछ इस तरह से लिख सकते हैं। ठीक है, अब देखिए क्या है कि आर्मेचर कॉपर लॉस को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं I A square into R A. ठीक है, और पावर है तो मात्रक वाट ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और यही जो आपका आर्मेचर कॉपर लॉस है इसको हम लोग वेरिएबल लॉस कहेंगे, क्योंकि ये लोड परिवर्तन के साथ, ठीक है, आर्मेचर कॉपर लॉस का वैल्यू चेंज हो जाता है, इसलिए इसको हम लोग वेरिएबल लॉस कहते हैं। ठीक है, अब देखिए क्या है कि core loss plus mechanical loss plus shunt field copper loss, ये तीन लॉस को अगर आप जोड़ेंगे तो इसी को हम लोग कहते हैं कांस्टेंट लॉस। ठीक है, और इसको हम लोग पीसी से डिनोट करेंगे। ठीक है, तो यानी दो तरह का लॉस हो गया यहाँ पे। ठीक है, एक लॉस जो है हमारा कांस्टेंट लॉस है, दूसरा लॉस हमारा वेरिएबल लॉस है। तो कांस्टेंट लॉस और वेरिएबल लॉस को जोड़िएगा तो टोटल लॉस आपको प्राप्त हो जाएगा। तो इस तरह से जो है, ठीक है, जो आउटपुट पावर का इक्वेशन है पी नॉट इक्वल टू आप ऐसे लिख सकते हैं वी इंटू आई एल. ठीक है, और टोटल लॉसेस के रूप में P C plus I square R A आप लिख सकते हैं। ठीक है, पी सी कांस्टेंट लॉसेस है और आई स्क्वायर आर ए आपका वेरिएबल लॉसेस है। ठीक है, अब देखिए क्या है, आउटपुट पावर का इक्वेशन तो हम लोग निकाल लिए हैं। अब हम लोग मोटर का Efficiency निकालेंगे तो Efficiency इक्वल टू क्या होता है, आउटपुट पावर बटा इनपुट पावर, यानी efficiency equal to P naught बटा पी आई हो जाएगा। ठीक है, तो पी नॉट का वैल्यू, ठीक है, रख देना है, P naught equal to V into I L minus bracket के भीतर P C plus I square R A हो गया, और फिर इनपुट पावर को हम लोग ऐसे लिखेंगे वी इंटू आई एल करेंगे। ठीक है, अब हम लोग एक चीज़ करेंगे यहाँ पे कि हम मानेंगे, ठीक है, I L approximately equal to I A, थोड़ा सा अप्रोक्सीमेशन कर रहे हैं। ठीक है, जो इनपुट लाइन करंट है उसको आर्मेचर करंट आई ए के, ठीक है, लगभग बराबर कर रहे हैं, तो I I L approximately equal to I A हम मान रहे हैं। इसलिए क्या होगा कि Efficiency का जो इक्वेशन है कुछ इस तरह से हो जाएगा। ठीक है, यहाँ हो जाएगा वी इंटू आई ए, देख लीजिए जो यहाँ I L था और यहाँ I L था उसको हम लोग आई ए लिख दिए हैं, तो इस तरह से इक्वेशन बन जाएगा।
Efficiency equal to V into I A minus, ठीक है, P C minus I A square R A divided by हो जाएगा वी इंटू आई ए हो गया। अब क्या है कि Efficiency का ये इक्वेशन तो हम लोगों को ये प्राप्त हो गया, लेकिन बोलता है फॉर मैक्सिमम Efficiency, अगर आपको मैक्सिमम Efficiency प्राप्त करना है तो फिर इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करना होगा according to maxima minima concept, यानी Efficiency को आई ए के रिस्पेक्ट पर डिफ्रेंशिएट करके जीरो के बराबर इक्वेट करेंगे तो जो कंडीशन आएगा उस कंडीशन पर आपको मैक्सिमम Efficiency प्राप्त होगा। तो चलिए इस कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको पहले डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं, ठीक है, आई ए के रिस्पेक्ट में। तो सबसे पहले देखिए ये है आपका क्या है, डिनोमिनेटर, ठीक है। डिनोमिनेटर के बाद आप डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं न्यूमरेटर का, ठीक है, फिर माइनस माइनस हो गया, न्यूमरेटर ये हो गया, और फिर ये डिफ्रेंशिएशन ऑफ डिनोमिनेटर, ठीक है, और डिवाइडेड बाय करके आप क्या कर रहे हैं, तो डिनोमिनेटर का स्क्वायर कर रहे हैं। तो जो डिफ्रेंशिएशन का रूल है, ठीक है, वही रूल हम लोग यहाँ पे पालन किए हैं, और डिफ्रेंशिएशन हमारा जो है आई ए के रिस्पेक्ट में हो रहा है। और फिर जो भी डिफ्रेंशिएशन हुआ आपका, ठीक है, यहाँ पर जो डिफ्रेंशिएशन हुआ वो यहाँ पे दिखा दिया गया है, और इक्वल टू इसको जीरो कर देना है, ठीक है। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करने पर हम लोगों को मिलेगा P C equal to I A square into R A हो जाएगा, ठीक है। तो पी सी क्या है, कांस्टेंट लॉसेस है, और आई ए स्क्वायर आर ए आपका वेरिएबल लॉसेस है। तो यही कांस्टेंट लॉसेस इक्वल टू जो वेरिएबल लॉसेस हो रहा है, ठीक है, या P C equal to I A square into R A हो रहा है, यही है कंडीशन फॉर मैक्सिमम Efficiency, ठीक है। यानी जब कांस्टेंट लॉसेस और वेरिएबल लॉसेस बराबर हो जाएगा, ठीक है, उसी समय जो है मोटर पर हम लोगों को मैक्सिमम Efficiency प्राप्त होगा, ठीक है। तो चलिए मैक्सिमम Efficiency कैलकुलेट कर लेते हैं। तो देखिए Efficiency का एक्सप्रेशन ये है हमारा, इस पर हम क्या करेंगे, आई ए स्क्वायर आर ए, देखिए आई ए स्क्वायर आर ए के जगह पर हम लोग पी सी लिख देंगे। In that case maximum efficiency हमारा हो जाएगा कितना, V into I A minus two P C divided by V into I A हो जाएगा, ठीक है। कुछ नहीं किए हम लोग, आई ए स्क्वायर आर ए के जगह पी सी लिख दिए हैं। देखिए आई ए स्क्वायर आर ए की जगह पी सी कर देना है आपको। तो ऊपर वाला जो इक्वेशन है, ठीक है, ये मैक्सिमम Efficiency का इक्वेशन हो जाएगा, और इस तरह से maximum efficiency equal to V into I minus two P C divided by V into I A हो जाएगा, ठीक है। लेकिन देखिए यहाँ पे जो टू पी सी है इसके जगह पर आप लिख सकते हैं two I A square R A भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैक्सिमम Efficiency हम लोग इस फॉर्मूला से कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए क्या है कि जो कंडीशन है P C equal to I A square into R A जो है, इसको थोड़ा मॉडिफाइड करेंगे तो ऐसे लिख सकते हैं P C equal to I A M का स्क्वायर इंटू आर ए, ठीक है। देखिए यहाँ आई ए की जगह आई ए एम लिखा गया है, बस ये समझ लेना है कि आई ए एम क्या है, आर्मेचर करंट ही है मोटर का, ठीक है, लेकिन इस आर्मेचर करंट पर आपका Efficiency जो है मैक्सिमम हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से यही इक्वेशन को थोड़ा मॉडिफाई कर दिए हैं, ठीक है, जहां आपका आई ए एम जो है वो आर्मेचर करंट ही है जिस पर हमारा मोटर पर मैक्सिमम Efficiency प्राप्त हो रहा है, ठीक है। अब देखिए क्या है कि इस इक्वेशन से हम लोग यहाँ पे आ जाएंगे, तो हम लोग आई ए एम अगर आप निकालिएगा, चाहे आई एम का स्क्वायर निकालिएगा इस इक्वेशन की मदद से, तो हम लोगों को मिलेगा आई एम का square equal to P C बटा आर ए हो जाएगा। ठीक है, अब थोड़ा मॉडिफिकेशन करते हैं। ठीक है, ये देखिए यही इक्वेशन को यहाँ आप लिख रहे हैं, लेकिन हम यहाँ क्या कर रहे हैं, आई ए फुल लोड का स्क्वायर को गुना कर रहे हैं और आई ए फुल लोड के स्क्वायर को भागा कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है, आई ए फुल लोड का स्क्वायर को गुना कर रहे हैं और आई ए फुल लोड के स्क्वायर को भागा कर रहे हैं। तो अब ये क्या होता है, इसको देखिए, आई ए फुल लोड का स्क्वायर इंटू आर ए जो आप कह रहे हैं, ये हो जाएगा full load armature copper loss. यहाँ देखिए, ठीक है, आई ए फुल लोड का स्क्वायर इंटू आर ए कीजिएगा तो ये हो जाएगा full load armature copper loss. तो यहाँ पर यदि हम लोग आई ए एम निकालेंगे तो ये ऐसा हो जाएगा, ठीक है, आई ए एफ एल और गुना हो जाएगा और रूट के भीतर हमारा हो जाएगा P C divided by full load armature copper loss. तो इस तरह से क्या है, हम लोग आई ए एम निकाल लिए हैं, ठीक है, in terms of I A full load and constant loss और फिर जो है full load armature copper loss. तो इस तरह से जो है आई ए एम यानी आर्मेचर करंट जिस पर हम लोगों को मैक्सिमम Efficiency प्राप्त होगा, उसको हम लोग कुछ इस तरह से जो है डिटरमाइन कर सकते हैं। तो कभी-कभी हम लोगों को क्या होता है कि हम लोगों को आई ए एम कैलकुलेट करने दिया जाता है, ठीक है, तो बाद बाकी चीज़ अगर नॉन रहेगा, ठीक है, और आई ए एम कैलकुलेट किया करने दे, अगर दिया जाए तो हम लोग इस फार्मूला का मदद से जो है आई ए एम को कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग जो है एक DC motor के लिए power flow diagram को जो है समझ गए। फिर हम लोग Efficiency यहाँ पे निकाल लिए, फिर Efficiency का जो है मैक्सिमम Efficiency का कंडीशन भी हम लोग यहाँ देख लिए और फिर मैक्सिमम Efficiency भी निकाल लिए और मैक्सिमम Efficiency के, ठीक है, अकॉर्डिंग चाहे चाहे मैक्सिमम Efficiency Efficiency condition पर जो आर्मेचर करंट होता है I am, वो भी हम लोग यहाँ पे निकाल लिए हैं। तो ये सब जो रिलेशंस है ये न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में हम लोगों को काफ़ी मदद करेगा। ठीक है, तो आशा करते हैं ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।